मनुष्य को कोई भी सफलता प्राप्त करने के लिए संघर्ष करना पड़ता है, क्योंकि सफलता का मार्ग आसान नहीं होता। वह कठिनाइयों से भरा होता है और उन कठिनाइयों से हमें जूझना भी पड़ता है। मैं AMBUJA ANAND आपके सामने मराठी के प्रख्यात कथाकार डॉक्टर आनन्द यादव के बहुचर्चित आत्मकथात्मक उपन्यास joojh का एक अंश आप लोगों के सामने प्रस्तुत करने जा रही हूँ। यह एक किशोर के देखे और भोगे हुए गांव के जीवन के यथार्थ और रंगारंग परिवेश के अत्यंत विश्वसनीय जीवन गाथा है। इस उपन्यास में लेखक ने अपने बचपन में पढ़ने के संघर्ष को प्रदर्शित किया है। लेखक का पिता निकम्मा होता है और वह लेखक की पढ़ाई लिखाई छुड़ाकर खेतों के कामों में लगा देता है, परंतु लेखक के अंदर पढ़ने की इच्छा थी, इसलिए वह अनेक प्रकार के जुगाड़ करता है जिससे कि पिताजी उसको पाठशाला भेजने को तैयार हो जाएं। परंतु पढ़ने का नाम सुनते ही उसके पिताजी लाल पीले हो जाते हैं। एक दिन दोपहर में जब सभी सो रहे थे, तब लेखक अपनी माँ के पास जाकर अपने पढ़ने का प्रसंग रखता है। आइए देखें दोनों के बीच की वार्तालाप का दृश्य।
बाबा से मेरी पढ़ने की बात चलाओ।
पगलाया है क्या? पढ़ने का नाम लेते ही जंगली सुअर की तरह मारने दौड़ता है।
कोई तो तरीका होगा जिससे पिताजी मुझे पढ़ाने लिखाने के लिए तैयार हो जाएं।
पढ़ाई लिखाई भूल जाओ, नहीं तो हाथ पैर तोड़ देगा।
माँ, कोई तो होगा जिसकी बात बाबा मानते होंगे।
हाँ, दत्ताजी राव गांव के सम्मानित व्यक्ति हैं, उनकी बात तो सभी मानते हैं, अतः उन्हीं के द्वारा क्यों ना कहलाया जाए। साहब राम राम।
राम राम। हाँ आनंदा की माँ बताओ, कैसे आना हुआ?
कुछ नहीं साहब, बस एक विनती लेकर आए थे।
निर्भय होकर बताओ, क्या बात है? कोई समस्या है क्या?
नहीं साहब, बस यह आनंदा पढ़ने की जिद कर रहा है।
तो क्या समस्या है? पढ़ाओ उसको, वो पढ़ना चाहता है तो।
इसका बाप इसको पढ़ने नहीं देना चाहता।
क्यों?
वो कहता है खेती का काम कौन करेगा।
अगर बच्चा खेती करेगा तो वो क्या करेगा?
साहब, वह गांव में घूमता है और शाम को बाई से मिलने जाता है।
अच्छा, तो बच्चे को खपा कर अपना मौज करना चाहता है। जरा मेरे पास भेजना तो उसकी खबर लेता हूँ।
उससे मत बताइएगा कि हम लोग आपके पास आए थे, नहीं तो हमें ज़िंदा नहीं छोड़ेगा।
ठीक है ठीक है। उसके आने के दस मिनट बाद आनंदा भी आ जाएगा।
लेखक के पिता जब घर आते हैं तो उन्हें माँ बताती है कि दत्ताजी राव ने आपको बुलाया है। दत्ताजी राव का नाम सुनते ही बाबा तुरंत उनके पास चले जाते हैं।
राम राम साहब, आपने हमें बुलाया क्या? हाँ हाँ बैठो, अभी बात करता हूँ।
बाबा, माँ ने आपको खाने के लिए बुलाया है।
क्यों रे छोरे, क्या करता है दिन भर?
जी, खेतों में काम करता हूँ।
पढ़ने नहीं जाता है क्या?
नहीं साहब, वो
घबराता क्यों है, ठीक से बता।
बाबा स्कूल भेजते ही नहीं।
क्यों रे छोरे के स्कूल क्यों नहीं भेजता है? कुछ नहीं साहब, पढ़ता लिखता तो है नहीं, ये सिनेमा देखता है, चोरी से उपले कंडे बेच देता है। क्यों रे छोरे, ये सब करता है तू?
नहीं साहब, एक आध बार।
अरे ठीक है, बच्चा ही है, एक आध बार सिनेमा देख लेता है तो क्या दिक्कत है, इसलिए इसका जीवन बर्बाद करोगे? नहीं साहब, वो नहीं साहब। चलो छोड़ो, कल से तू इसको स्कूल भेजेगा। अरे कल से तू स्कूल जाएगा, अगर ये नहीं भेजता है तो मेरे पास आना सीधे। जी भेजूंगा। स्कूल जाने से पहले तू खेतों में काम करेगा, समझा?
जी।
और सुन, आने के बाद सीधे खेतों में पहुंचेगा और भेड़ बकरी चराएगा।
जी।
और जिस दिन खेतों में काम ज़्यादा होगा उस दिन स्कूल नहीं जाएगा तू। ये सब बातें मानता हो तो नाम लिखवा दूँ।
इस तरह लेखक के पिताजी दत्ताराव जी के दबाव में लेखक को स्कूल भेजने को तो तैयार होते हैं, परंतु अनेक शर्तों के साथ लेखक जब विद्यालय पहुंचता है तो देखता है कि उससे कम दर्जे वाले विद्यार्थी उसके क्लास में हैं, जिनके साथ सामंजस्य बिठाना मुश्किल हो रहा है, परंतु धीरे धीरे लेखक उनके साथ सामंजस्य बिठा लेता है। विद्यालय में मराठी भाषा के अध्यापक ने लेखक को कविता लेखन से अवगत कराया, जिससे लेखक का मन कविता लेखन में लगने लगा। वह भेड़ चराते समय, खेतों में पानी देते समय काव्य पाठ करता एवं स्वयं ही कविता लिखने का प्रयास करता और उसे दूसरे दिन मास्टर को सुनाता भी। इस तरह से कविता लेखन लेखक के जीवन का अंग बन गया। इस प्रकार हम देखते हैं कि लेखक विषम परिस्थिति होते हुए भी पढ़ने लिखने के लिए संघर्ष करता है, जूझता है और उसमें सफल भी होता है। अतः इस कहानी का शीर्षक जूझ होना अपने आप में प्रासंगिक है।